So hey guys, welcome back to my YouTube channel. I am Deepika and today I am going to explain chapter 8 of class 11th. ये हमारा लेक्चर थर्ड है और हम टॉपिक यूकार्योटिक सेल से जो है इसका करने वाले हैं, ठीक है। इसके सेल मेम्ब्रेन और सेल सेल जो है वो आज हम कंप्लीट करने वाले हैं। सो लेट्स बिगिन। सो यहाँ पे हम बात करते हैं यूकार्योटिक सेल। यूकार्योटिक का मीनिंग क्या होता है? You means true, karyon means nucleus के लिए यूज़ किया जाता है। तो इनके पास ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो जो यूकार्योटिक है इसके अंदर हमारी क्या क्या चीज़ें आती है? प्रोटिस्ट आएंगे, प्लांट आएंगे, एनिमल्स और फंजाई। और हमने देखा था मोनेरा, तो मोनेरा किसके अंदर आता है? तो मोनेरा हमारी प्रोकार्योटिक सेल के अंदर आता है, ठीक है। यूकार्योटिक सेल में there is an extensive compartmentalization of cytoplasm through the presence of membrane bound organelle. यहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि हमारे पास मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली भी होती है और एक अच्छा सा एक्सटेंसिव कंपार्टमेंट भी होता है साइटोप्लाज्म का। कैसे? क्योंकि हर जगह हमारी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनली होती है, ठीक है। मीन्स इसमें काफ़ी अच्छा कंपार्टमेंटलाइजेशन होता है। तो ये कह रहा है कि eukaryotic cells possess an organised nucleus with a nuclear envelope. Main बात यहाँ की क्या है कि यूकार्योटिक सेल के पास उसका एक ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के बाहर क्या होती है, उसकी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है। तो ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो हमारी प्रोकार्योटिक सेल में नहीं मिलती है। In addition, eukaryotic cell have a variety of complex locomotory and cytoskeleton structure. Locomotion में और साइटोस्केलेटन जो स्ट्रक्चर होते हैं तो वो भी हमारी यूकार्योटिक सेल पोसेस करती है। लाइक इसके पास फ्लैजिला वगैरह, ठीक है, यहाँ हम और भी चीज़ें पढ़ेंगे, सीलिया, फ्लैजिला, तो ये सब भी हम यहाँ पे पढ़ते हैं। Their genetic material is organised into chromosome. <clears throat> यहाँ पे ध्यान रखना है कि इनका जो जेनेटिक मटेरियल है वो हमारे किस में प्रेजेंट होता है, क्रोमोसोम की फॉर्म में होता है। All eukaryotic cell are not identical. जो भी हमारी यूकार्योटिक सेल है वो एक जैसी नहीं दिखती है, अलग अलग टाइप की भी हो सकती है, ठीक है, मीन्स होती ही हैं। Plant and animal cells are different as the former possess cell wall. और प्लांट और एनिमल सेल की भी देखें तो वो भी हमारी अलग अलग होती है। जैसे कि हमें पता है कि प्लांट के पास क्या होता है, सेल वॉल होती है, ठीक है। प्लांट के पास क्या होता है, प्लास्टिड होता है, उसके पास लार्ज सेंट्रल वैक्यूल होता है। लेकिन ये सब हमारी एनिमल की सेल में तो नहीं होता, ठीक है, हमारी एनिमल की सेल में सेल वॉल नहीं होती है। दूसरी तरफ देखिए तो एनिमल की सेल में क्या होता है, इस, इसमें सेंट्रियोल होता है, जबकि सेंट्रियोल प्लांट की सेल में नहीं होता। तो इस पैराग्राफ में हमने क्या सीखा, सबसे पहले तो मेन बात यह है कि यूकार्योटिक सेल जो है उसके पास क्या होता है, उसका खुद का न्यूक्लियस होता है वेल डिफाइंड, और उसके बाहर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है। यहाँ पे लोकोमोटरी और साइटोस्केलेटन स्ट्रक्चर भी प्रेजेंट होती है। इनका जेनेटिक मटेरियल जो है वो क्रोमोसोम की फॉर्म में ऑर्गेनाइज्ड होता है।
और यहाँ पे इस इस लाइन में क्या सीखा कि प्लांट और एनिमल की सेल कैसे डिफरेंट है। तो प्लांट के पास क्या होती है, सेल वॉल होती है, जबकि एनिमल के पास सेल वॉल नहीं होती है। प्लांट के पास प्लास्टिड होता है और लार्ज सेंट्रल वैक्यूल होता है, और एनिमल के पास ये सब नहीं होता, उसके पास सेंट्रियोल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे फिगर दे रखी है हमको, जैसे ये किसकी दे रखी है, तो ये हमारी एक प्लांट सेल दे रखी है, तो ये हमारी प्लांट सेल है और नीचे वाले क्या है, एनिमल सेल है। तो यहाँ हम देखने को मिलता है क्या क्या चीज़ें, तो एक ऑर्गेनाइज तरीके हैं, जैसे ये सेल वॉल होगी, ठीक है। और काफ़ी चीज़ें जो हैं जैसे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया, गोल्गी अपैरेटस हो गया, nuclear membrane, plasma membrane, lysosome, तो ये सब तो हमारा बिल्कुल एनिमल सेल की तरह ही है, बट कुछ चीज़ें हैं वो एनिमल सेल में नहीं होती हैं, ठीक है। ये हमारी एनिमल सेल है, तो यहाँ पे क्या देखने को मिलता है हमें, सेंट्रियोल हो गया जो कि उसमें नहीं था, ठीक है। ये वाला सेंट्रियोल सेल डिवीज़न में हेल्प करता है फर्दर आगे जाके। फिर यहाँ बात करते हैं कि हम इसके स्ट्रक्चर और फंक्शन पढ़ते हैं, किसके, जो इसकी सेल ऑर्गेनली प्रेजेंट है वो। सबसे पहले तो यहाँ पे हम सेल मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ेंगे। तो देखो, the detail structure of membrane was studied only after the advent of electron microscope in 1950। जो इसकी डिटेल स्ट्रक्चर है ना सेल मेम्ब्रेन की, वो कब पता चली, वो 1950 में इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की जब खोज होगी थी ना अच्छी वाली, तो तब हमारे पास सेल मेम्ब्रेन का अच्छा सा स्ट्रक्चर देखने को मिला। Meanwhile chemical studies on cell membrane specially in human RBC, जिसको एरिथ्रोसाइट भी बोलते हैं, enable the scientist to deduce the possible structure of plasma membrane. तो और भी स्टडी चलती ही रही इस पे, जैसे आरबीसी पे, तो उन्होंने भी एक टाइप की प्लाज्मा मेम्ब्रेन की जो पॉसिबल स्ट्रक्चर हो सकती है तो वो हमको दी, ठीक है। तो these studies showed that the cell membrane is composed of lipid that are arranged in a bilayer. तो इन स्टडीज़ ने क्या बताया कि जो हमारी सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है वो किसकी मिलके बनी होती है, वो लिपिड की मिलके बनी होती है, और जो कि लिपिड है अपना बाई लेयर में प्रेजेंट होता है। Also the lipid are arranged within the membrane with the polar head towards the outer side and the hydrophobic tails towards the inner part. तो लिपिड में भी क्या होता है कि इसका जो पोलर हेड है वो हमारा बाहर की तरफ होता है, ठीक है। तो पोलर हेड मतलब कहाँ हो गया, बाहर की तरफ होता है, और हाइड्रोफोबिक, फोबिक मतलब ये पानी से डरती हैं, तो जो टेल है वो हमारी अंदर की साइड प्रेजेंट होती है। तो ये वाला पोर्शन कुछ इस तरीके से दिखाई देता है कि जो हमारे हेड हैं वो तो बाहर की तरफ ऐसे प्रेजेंट है और जो टेल है वो अंदर की साइड है, ठीक है। तो ये बाई लेयर है, तो हम इसको कुछ इस तरीके से शो करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा NCERT में देखोगे तो ये डायग्राम आराम से दिखेगा। उसके बाद बात करते हैं This ensures that the non-polar tail of saturated hydrocarbon is protected from the aqueous environment. अब हाइड्रोफोबिक टेल बोला क्यों? क्योंकि ये पानी से डरती है, तो ये एक्वस एनवायरनमेंट से प्रोटेक्ट करने के लिए हमारी अंदर की तरफ होती है और ये नॉन पोलर होती है, ठीक है। तो जो लिपिड कंपोनेंट है मेम्ब्रेन का वो किससे मिलके बना होता है, तो लिपिड वाला कंपोनेंट भी किससे मिलके बना होता है, तो उसको बोलेंगे फॉस्फोग्लिसराइड प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो लिपिड का तो होता ही है, लेकिन लिपिड में भी किसका कंपोनेंट है, तो फॉस्फोग्लिसराइड बोलेंगे, ये ध्यान रखना। उसके बाद है later biochemical investigation clearly revealed that cell membrane also possess protein and carbohydrate. बाद में और इसकी बायोकेमिकल इन्वेस्टिगेशन हुई तो उसने क्या रिवील किया कि सेल मेम्ब्रेन के पास प्रोटीन भी होता है भाई, कार्बोहाइड्रेट भी होता है। तो लिपिड के साथ साथ प्रोटीन भी होगा, कार्बोहाइड्रेट भी होगा। और ये ध्यान रखना है कि प्रोटीन का और लिपिड का रेशो वेरी करता है, ऐसा नहीं है कि इतना प्रोटीन है तो इतना ही लिपिड है, नहीं, ये अलग अलग सेल में इसका रेशो वेरी करता है। अगर बात करें ह्यूमन बीइंग की तो उसमें इर्थ्रोसाइट, देखो वहाँ पे आरबीसी दे दिया, यहाँ पे इर्थ्रोसाइट दे दिया, तो ये आरबीसी होता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि 52% प्रोटीन होता है और 40% लिपिड होता है। ये रेशो बिल्कुल ध्यान रखना कि 52% हमारा प्रोटीन का दे रखा होता है और 40% किसका, लिपिड का दे रखा होता है। Depending on ease of extraction, membrane protein can be classified as integral और पेरिफेरल, पेरिफेरल, ठीक है। अगर मेम्ब्रेन प्रोटीन की बात करें, ठीक है, इनके ईज ऑफ एक्सट्रैक्शन मतलब किस तरीके से प्रेजेंट होते हैं, तो हमारे दो टाइप के निकल के आते हैं, एक तो इंटीग्रल, एक पेरिफेरल। तो देखो इंटीग्रल कौन से होते हैं, जो अंदर धसे हुए होते हैं, ये वाले। पेरिफेरल कौन से होते हैं, जो पेरिफेरी पे होते हैं, जैसे यहाँ पे प्रेजेंट है ऐसे पेरिफेरी पे, ठीक है। और पेरिफेरी पे, ठीक है, और क्या होते हैं हमारे पेरिफेरल प्रोटीन जो होते हैं वो या तो सरफेस पे होते हैं, और इंटीग्रल क्या होते हैं, या तो पूरे धसे हुए होते हैं या फिर आधे धसे हुए होते हैं, एक टाइप से पार्शली बुरीड होते हैं, जैसे इस टाइप से ऐसे प्रेजेंट हो या फिर पूरे ही ऐसे प्रेजेंट हो, ठीक है। और इंटीग्रल अंदर की तरफ और पेरिफेरल मतलब सरफेस पे प्रेजेंट है, ये चीज़ ध्यान रखना। और यहाँ पे जैसे डायग्राम में हमने आराम से देखने को मिलता है क्या कि ये शुगर भी प्रेजेंट है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन दिखा रखा है इन्होंने, ठीक है। और ये लिपिड की बाई लेयर दिखा रखी है कि ये वाली लेयर है कि ये वाली लेयर, बाहर इसका पोलर जो है वो क्या है, हेड है, और अंदर जो है वो क्या है, हमारी टेल प्रेजेंट होती है, नॉन पोलर टेल, ठीक है। इतना हो गया। अब हम बात करते हैं इसकी और आगे कि as an improved model of the structure of cell membrane was proposed by Sing, uh, Singler and Nicolson 1972, widely accepted as flood mosaic model. भाई इसका एक बहुत अच्छा इम्प्रूव्ड मॉडल जो दिया गया था ना, देखो पहले बहुत से मॉडल दिए गए थे, बट जो वेल एक्सेप्टेड था वो कौन सा था, सिंगलर और निकोलसन का, 1972 में इन्होंने दिया था। तो डेट भी याद रखनी है, साइंटिस्ट भी याद रखना है, और इस मॉडल को क्या बोला जाता है वो नाम भी याद रखना है, क्योंकि नेट में पूछा जाता है भाई, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू दिस, और ये जो है ना ये स्ट्रक्चर, ये हमारा किसका है, फ्लड मोज़ाइक मॉडल का ही है, ठीक है।
अकॉर्डिंग टू दिस, इसके according the quasi fluid nature of lipid enables lateral movement of protein within the overall bilayer. जो क्वासी फ्लड नेचर होता है लिपिड का, तो वो क्या करता है, वो हमारे, अम, अ, प्रोटीन्स की लेटरल मूवमेंट करता है, किसके साथ, बाई लेयर के विद इन, ठीक है। This ability to move within the membrane is measured as, as its fluidity. तो ये जो एबिलिटी होती है इसकी मूव करने की मेम्ब्रेन के साथ साथ, तो उसी को बोलते हैं कि हमारी ये जो मेम्ब्रेन है इसमें फ्लडिटी शो होती है। अब बात करते हैं कि जो इसका फ्लड नेचर है मेम्ब्रेन का is also important from the point of view of functions like cell growth. अच्छा, इसका जो फ्लड नेचर है वो और भी मतलब इम्पोर्टेंट है, क्यों है? क्योंकि जैसे यहाँ पे हमें और फंक्शन देखने को मिलते हैं, सेल में ग्रोथ होती है, formation of intercellular junction, secretion, endocytosis, cell division, तो ये सारे फंक्शन जो है हमारी सेल मेम्ब्रेन में देखने को मिलते हैं। One of the most important function of plasma membrane वो क्या होता है, मॉलिक्यूल्स का ट्रांसपोर्ट होना। भाई सेल है तो उसके अंदर और बाहर जाना भी तो है ना मॉलिक्यूल्स को, अगर सेल को कुछ मिला ही नहीं तो वो कहाँ से फर्दर ग्रोथ करेगा, तो उसके अंदर जाने के लिए कहाँ से पास होना पड़ता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से पास होना पड़ता है। तो ये अलो करती है मॉलिक्यूल्स को, कैसे अलग-अलग ट्रांसपोर्ट होते हैं, अभी वो पढ़ेंगे कैसे होते हैं। तो ये मेम्ब्रेन जो होती है वो सेलेक्टिवली परमिएबल होती है कुछ मॉलिक्यूल्स पे जो हमारी, अ, आइदर साइड प्रेजेंट होती है। मीन्स ये जैसे हमारी लेयर है तो यहाँ पे मॉलिक्यूल प्रेजेंट होंगे और अंदर यहाँ पे भी मॉलिक्यूल प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो देखो क्या होता है इसमें, जैसे अलग-अलग हैं तो हम कुछ पढ़ते हैं। देखो many molecules can move briefly across the membrane without any requirement of energy. कुछ मॉलिक्यूल ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली इस लेयर से इधर पास हो जाएँगे, जो डायरेक्टली इधर पास हो जाएँगे, भाई उनको एनर्जी की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो उस टाइप के ट्रांसपोर्ट को बोलते हैं पैसिव ट्रांसपोर्ट, ठीक है, ये ध्यान रखना, without energy passive transport. Neutral solute may move occur, uh, across the membrane by the process of simple diffusion along the concentration gradient from high to low. ये तो पता है, ये सिंपल डिफ्यूज़न से कुछ सॉल्यूट जो है पास हो जाते हैं। सिंपल डिफ्यूज़न क्या है, क्या कहता, कहना चाहता है कि अगर अंदर ज़्यादा मॉलिक्यूल है ना, बाहर कम है, तो अंदर वाले बाहर चले जाएँगे, बाहर ज़्यादा है अंदर कम है तो बाहर वाले अंदर चले जाएँगे। तो ये एक टाइप से हाई टू लो कंसंट्रेशन पे मूव होता है, ठीक है। अब बात करते हैं कि वाटर कैसे जाता है, तो वाटर भी डिफ्यूज़न के थ्रू ही जाता है, बट उसको ऑस्मोसिस बोलते हैं। देखो सोल्यूट जा रहा है या गैसेस जो भी हैं तो वहाँ हमारी प्रोसेस होती है सिंपल डिफ्यूज़न, ठीक है, और ऑस्मोसिस डिफ्यूज़न ही है, means high to low concentration पे ही जा रहा है, बट पानी जा रहा है ना तो उसको पानी के टर्म में ऑस्मोसिस बोलते हैं।
अब बात करते हैं कि as the polar molecule can't pass through the non polar lipid bilayer. अब हमें ये पता है कि कुछ पोलर मॉलिक्यूल होते हैं और वो जो नॉन पोलर लिपिड की बाईलेयर होती है वहाँ से पास नहीं हो सकते, इसलिए उनको कैरियर प्रोटीन की ज़रूरत पड़ती है जो उनके ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है, ठीक है। फैसिलिटेशन में मीन्स उसको, अ, वो पास करवाने में हेल्प करता है, मीन्स वो अंदर भेज देगा किसी ना किसी तरीके से। कौन? Carrier protein. A few ion और मॉलिक्यूल जो ट्रांसपोर्ट होते हैं मेम्ब्रेन के अक्रॉस, तो वो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट होते हैं, और कोई चीज़ अगेंस्ट हो तो उसमें क्या होती है, मीन्स लो टू हाई हो तो उसमें एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें हमारी एटीपी यूज़ होगी, और उस ट्रांसपोर्ट को बोलते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट। और इसका एग्जाम्पल है सोडियम पोटेशियम पंप, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इस पैराग्राफ में हमने क्या सीखा, तो इसमें हमने, अ, सिंपल सी बात है कि मॉलिक्यूल कैसे कैसे ट्रांसपोर्टेशन शो करते हैं। जो विदाउट एनर्जी है पैसिव ट्रांसपोर्ट हो गए, न्यूट्रल सोल्यूट वाले सिंपल डिफ्यूज़न, पानी का होता है तो ऑस्मोसिस, ठीक है, और डिफ्यूज़न हाई टू लो होता है। फिर बात करते हैं नीचे एक्टिव ट्रांसपोर्ट, मीन्स इसमें एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, एटीपी खर्च होगी, एग्जाम्पल याद रख लेना सोडियम पोटेशियम पंप, ठीक है। फिर बात करते हैं सेल वॉल की। सेल वॉल में क्या है कि as you may recall a non living rigid structure called the cell wall. देखो इन्होंने पहला ही वर्ड ब-, बहुत खतरनाक दे दिया, क्या? नॉन लिविंग रिजिड स्ट्रक्चर, ठीक है, नॉन लिविंग है ये। सेल वॉल जो होती है वो क्या है, outer covering, uh, for the plasma membrane of fungi and plant. देखो अगर एनिमल सेल की बात करें तो सिंपल हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन से शुरू हो जाएगी, लेकिन अगर प्लांट या, अ, फंजाई की बात करें तो उनके बाहर एक और मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है जिसको क्या बोला जाता है, सेल वॉल बोला जाता है। अगर मैं बैक्टीरिया की बात करूँ तो इसके बाहर भी एक और थी ना जिसको ग्लाइकोलाइस, अ, ग्लाइकोकैलिक्स बोला गया था, तो ध्यान रखना ये, ठीक है। तो फंजाई और प्लांट की बात करूँ तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अक्रॉस बाहर एक और वॉल प्रेजेंट होती है, that is a cell wall. Cell wall जो होती है वो सिर्फ उसको शेप नहीं देती उस सेल को, बल्कि उसको क्या करती है, मैकेनिकल डैमेज और इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट, अ, प्रोटेक्शन भी देती है, ठीक है। It also helps in cell to cell interaction, cell से सेल का इंटरेक्शन में हेल्प करती है। अ, provide barrier to undesirable macromolecule, कोई ऐसा ही अनडिजायरेबल मैक्रोमोलिक्यूल अंदर ना चला जाए तो उससे भी उसको प्रोवाइड करती है। तो भाई ये सेल वॉल के दो तीन इंपॉर्टेंट फंक्शन थे जो याद रखने हैं। फिर हमारी बारी आती है एल्गी। एल्गी के पास क्या होती है, सेल वॉल होती है, made up of cellulose, galactans, mannans and minerals like calcium carbonate. देखो ये चीज़ जो है ना वो इस चैप्टर में दे रखी है, और जो एल्गी वाला चैप्टर है ना चैप्टर 3 इन क्लास 11th, तो वहाँ पे हम सोचते हैं कि ये एल्गी तो वहाँ था, और अगर ये आ जाए कि वो किससे मिलके बनी होती है और आंसर ये हो, तो हम सोचते हैं कि ये पता नहीं कहाँ से आ गया। तो ये चैप्टर को लिंक करके क्वेश्चन दिए जाते हैं, ठीक है। तो एल्गी जो होती है उसके पास क्या है, सेल वॉल होती है, और किसकी मिलके बनी होती है भाई, सेलुलोज होता है उसके अंदर, गलेक्टन्स होता है, मैनन्स होता है और कैल्शियम कार्बोनेट होते हैं।
और प्लांट की बात करें तो उसके अंदर सेलुलोज होता है, हेमी सेलुलोज होता है, पेक्टिन, प्रोटीन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके आगे लिख लो, नीट में आता है। अब हम बात करते हैं कि cell wall young plant cell की, तो उसमें क्या होता है कि primary wall is capable of growth, और प्राइमरी वॉल धीरे धीरे छोटी होने लग जाती है, डिमिनिश मतलब ख़त्म होने लग जाती है जैसे जैसे सेल मैच्योर करेगी, और उसके बाहर सेकेंडरी वॉल आना शुरू हो जा, सॉरी उसके अंदर, अ, सेकेंडरी वॉल आना शुरू हो जाती है towards membrane side of the cell. जैसे ये प्राइमरी वॉल है तो ये धीरे धीरे ख़त्म होना शुरू हो जाएगी और इसके अंदर जो है ना एक सेकेंडरी वॉल आना शुरू हो जाती है, ठीक है, ये थोड़ा ध्यान रखना। अब बात करते हैं middle lamella. Middle lamella, uh, middle lamella is a layer mainly of calcium pectate which holds और glues the different neighbouring cell together. यहाँ ये इंपॉर्टेंट बात है, क्या है कि जो मिडल लैमेला होता है ना अपना, जैसे ये सेल है तो इनके यहाँ एक मिडल लैमेला टाइप का एक ग्लू होता है, वो क्या करता है जो नेबरिंग सेल है उसको आपस में जोड़ के रखता है। और ये किससे मिलके बना होता है भाई, ये कैल्शियम पेक्टेट से मिलके बना हुआ होता है। The cell wall and middle lamella may be traversed by plasmodesmata, means ये प्लाज्मोडेस्मेटा प्रेजेंट बोलते हैं इसको, जो हमारा क्या करता है प्लाज्मोडेस्मेटा मतलब ये एक टाइप का कनेक्शन होता है which connect the cytoplasm of neighbouring cell. तो मैंने यहाँ एक अच्छा सा कुछ बना दिया, ये क्या है प्लाज्मोडेस्मेटा, ये क्या करेगा जो साइटोप्लाज्म इसका है और इस सेल का है तो उनको जोड़े रखता है, कनेक्ट करता है, ठीक है। तो ये समझ आया। तो आज हमने दो इसके टॉपिक किए हैं, एक तो सेल मेम्ब्रेन किया है, एक सेल वॉल कर, किया है। कल हम जो है इसके एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम करने वाले हैं, ठीक है। सो इस लेक्चर में इतना ही, अब मिलते हैं next video with next lecture. So guys if you like my video then also subscribe my channel and really thanks for watching my video.